तो दोस्तों आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं। याद से आपको इस टॉपिक को बहुत अच्छे से कवर कर लेना है, ये टॉपिक आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल है। तो चलते हैं दोस्तों, स्टार्ट करते हैं method of variable separable form. तो देखो इस फॉर्म को सॉल्व कैसे करते हैं। सबसे पहले एक बेसिक आइडिया मैं आपको प्रोवाइड कर देना चाहता हूं। आप आराम से इस फॉर्म को चीजों को सॉल्व कर सकते हो। जैसे यहाँ पे देखो x है, यहाँ पे दोस्तों dy है, यहाँ पे अगर समझो y है और यहाँ पे दोस्तों dx है। आपको क्या करना है पता है, variable separable form हम कब बोलेंगे पता है, जब dy के साथ y वाला टर्म हो। तो dy के साथ अगर मुझे ये y वाला टर्म लेना है तो यहाँ पे डिवाइड होगा, और ये dx है दोस्तों तो dx के साथ अगर मुझे x वाला टर्म लेना है तो यहाँ पे ये डिवाइड होगा। तो फाइनली अगर आप देखोगे तो यहाँ पे dy by y हो गया, यहाँ पे क्या हो गया दोस्तों dx by x हो गया। तो अब अगर आप देखोगे dy के साथ y वाला टर्म है, dx के साथ x वाला टर्म है, तो हम यहाँ पे variable separable form अप्लाई कर सकते हैं। जब हम यहाँ पे variable separable form लेंगे तो इंटीग्रेशन आपको लेना है और प्लस c लेना है, मतलब एक कांस्टेंट आपको कंसिडर करना है और डायरेक्टली इसका इंटीग्रेशन निकाल देना है, भाई आपका आंसर आ जाएगा। साथ में मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हमारे एप्लीकेशन के ऊपर दोस्तों बहुत ही जोरदार तरीके से APPLIED MATHEMATICS के कोर्सेज चल रहे हैं, साथ में इंजीनियरिंग के ही कोर्सेज चल रहे हैं, पर आपके लिए APPLIED MATHEMATICS का कोर्स इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपका यही लेक्चर है। तो भाई तीन तीन बैचेस चल रहा है, आप आराम से जो भी बैच में जाना चाहते हो आप जा सकते हो। बहुत ही जोरदार तरीके से आपका वहां पे हम स्वागत करने वाले हैं। स्वागत मतलब बहुत ही अच्छे से आप वहां पढ़ सकते हो। यहाँ पे हम जितने एग्जाम्पल्स कराते हैं उससे बहुत ज्यादा, अभी समझो इसी टॉपिक पे आप जाके देखोगे मैक्सिमम एग्जाम्पल मैंने सॉल्व कराया है वहां पे। तो अगर आपको ज्वाइन करना है तो जल्दी ज्वाइन करके फटाफट अपने स्टडी को कंप्लीट कर सकते हो। और आपका बेसिक मैथमेटिक्स का भी कुछ अगर ऊपर नीचे है तो भी आप अच्छे से वहां पे ज्वाइन करके आप अपनी चीजों को कवर कर सकते हो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे x है और ये दोस्तों dy है, ये y वहां पे जाएगा तो दोस्तों प्लस होगा और ये dx है। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे देखो dy है, ये y यहाँ पे डिवाइड होगा, यहाँ पे क्या है दोस्तों dx है, यहाँ पे x divide होगा। तो फाइनली अगर आप ध्यान से अच्छे से देखने की कोशिश करोगे तो देखो अब dy के साथ y वाला टर्म है, dx के साथ x वाला टर्म है। तो दोस्तों हम नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे। ये देखो यहाँ पे बहुत ही सिंपल सा स्टेप बता रहा हूँ। देखो इंटीग्रेट कर रहे हो, यहाँ पे प्लस सी ले रहे हो। यस, वन अपॉन वाई का इंटीग्रेशन क्या होता है सर, वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन सर हमको याद है। वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है दोस्तों, लॉग एक्स होता है। तो वैसे ही वन अपॉन वाई का integration with respect to y है, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों लॉग वाई। यहाँ पे क्या होगा दोस्तों ये लॉग एक्स होगा और यहाँ पे क्या होगा दोस्तों ये सी होगा। तो अगर आप फाइनली इसे आप लॉग, लॉग वाई लोगे, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों माइनस लॉग एक्स होगा और सी जो है अगर ये दोनों टर्म लॉग में है तो इसको भी आप लॉग वाले टर्म में लिख सकते हो। और आपको पता है लॉग का एक रूल कि अगर सपोज लॉग कभी भी अगर माइनस फॉर्म में है दोस्तों, जैसे लॉग है यहाँ पे लॉग एन है, तो अपन इसको लॉग m by n लिख सकते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए कि अगर कभी भी लॉग अगर माइनस फॉर्म में है तो उसको आप डिवाइड फॉर्म में लिख सकते हो। तो फाइनली दोस्तों आप यहाँ पे इस तरह से लिख सकते हो लॉग, यहाँ पे m का वैल्यू क्या है दोस्तों y है, और n का वैल्यू क्या है दोस्तों x है, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों log c। Finally log log cancel हो गया, तो हमारा जो फाइनल इक्वेशन है दोस्तों क्या आएगा y by x which is equal to c। तो देखो बहुत ही सिंपल तरीके से मैं इसके सॉल्यूशन को आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। उम्मीद कर रहा हूं कि आपको बहुत अच्छे तरीके से सभी चीजें समझ में आ रही होगी। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ध्यान से अच्छे से आप इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हो। अब देखो अगर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हो तो देखो ई वाई है यहाँ पे। अब ध्यान से देखो दोस्तों ये डी वाई है, यहाँ पे दोस्तों ये एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे क्या है दोस्तों डी एक्स है। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये इतना सिंपल क्वेश्चन है कि अगर आप देखोगे दोस्तों dy और dx सब अलग अलग जगह पे आ चुका है। देखो dy के साथ ये देखो ey है और dx के साथ जस्ट हम क्या करेंगे दोस्तों इंटीग्रेशन लेंगे और यहाँ पे क्या लेंगे दोस्तों plus c, e raise to y का integration e raise to y, x square का इंटीग्रेशन दोस्तों एक्स क्यूब बाय थ्री, आपको याद होगा x raise to n plus one होता है, और दोस्तों यहाँ पे प्लस कॉन्स्टेंट। अब आपको यहाँ पे देखो लॉग वाला टर्म नहीं है तो यहाँ पे आपको कुछ लेने की जरूरत नहीं है भाई, एक ही स्टेप पे पूरा का पूरा आंसर आ गया। अगर चाहिए आपको, अगर इसको और सिंप्लीफाई करना है तो आप पूरे इक्वेशन को आप थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, ये थ्री ई वाई हो जाएगा, ये थ्री एक्स क्यूब हो जाएगा और ये दोस्तों थ्री सी हो जाएगा, उसको फिर से आप सी लिख देना। तो देखो ये वाला भी क्वेश्चन हमने सॉल्व कर दिया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे दोस्तों देखो सबसे पहले ये देखो ये dy है, ये क्या है दोस्तों dx है, ये है दोस्तों वन प्लस वाई स्क्वायर और ये है दोस्तों वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो हमें क्या करना है दोस्तों dy के साथ y वाला टर्म लेना है, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन प्लस वाई स्क्वायर और यहाँ पे देखो ये dx यहाँ पे है तो यहाँ भेजा, तो यहाँ पे क्या है दोस्तों वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो हम क्या करेंगे दोस्तों, ये देखो ये dy है, यहाँ पे क्या है दोस्तों वन प्लस वाई स्क्वायर और दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे dx है और यहाँ पे क्या है दोस्तों one plus x square. Just हम क्या करेंगे दोस्तों, हाँ मैं देखो इस टर्म को थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ, देखो इस टर्म को मैं चेंज कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे देखो प्लस में टू प्लस थ्री है उसको थ्री प्लस टू लिखोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो मैं इसे क्या लिखूंगा दोस्तों y square plus one x square plus one, just यहाँ पे इंटीग्रेशन, यहाँ पे इंटीग्रेशन और दोस्तों यहाँ पे प्लस सी। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको एक फॉर्मूला था, बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है दोस्तों, चाहिए तो यहाँ पे मैं वो फॉर्मूला मेंशन भी करना चाहता हूँ। देखो आप ये वाला formula integration of one upon x square plus a square d x which is equal to one upon a tan inverse यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एक्स बाय और प्लस सी। तो दोस्तों आपने ये फॉर्मूला पूरा का पूरा पढ़ा होगा, तो जस्ट इस फॉर्मूले का मैं यहाँ पे हेल्प लेने वाला हूँ। देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे ए स्क्वायर है, तो दोस्तों वैसे ही यहाँ पे वाई स्क्वायर है, यहाँ पे वन स्क्वायर है, और यहाँ पे देखो एक्स है तो डी एक्स है, तो यहाँ पे क्या है डी वाई है। तो फाइनली आप अगर लिखना चाहोगे तो इसको कैसे लिख सकते हो, वन अपॉन ए मतलब क्या है दोस्तों वन, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टेन इनवर्स, और यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखोगे एक्स, एक्स के बदले क्या आया दोस्तों वाई आया, वाई बाय ए मतलब वन, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन अपॉन वन, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टेन इनवर्स, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एक्स है, एक्स अपॉन ए मतलब वन, और दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों प्लस सी। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा दोस्तों टेन इनवर्स, यहाँ पे क्या हो गया ये वाई, और ये क्या हो गया दोस्तों टेन इनवर्स, ये क्या हो गया दोस्तों एक्स, और ये क्या है दोस्तों प्लस सी। अब अगर आप ध्यान से और अच्छे से सॉल्व करोगे तो ये tan inverse y minus tan inverse x which is equal to c, ये अपना अपन फाइनल आंसर रख सकते हैं। बट अगर नहीं, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं सर इसको और आगे लेके चलते हैं, अगर आपका ट्रिग्नोमेट्री बहुत अच्छा है, तो हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था दोस्तों, थोड़ा सा याद करो, tan inverse a plus, sorry यहाँ पे माइनस है, tan inverse b which is equal to tan inverse क्या आएगा दोस्तों, देखो माइनस है तो यहाँ पे क्या आएगा a minus b upon one plus a b. Just अगर आपको याद होगा तो हमने ये फॉर्मूला पढ़ा था। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टेन इनवर्स, यहाँ पे a माइनस बी मतलब यहाँ पे a मतलब क्या है दोस्तों y minus x upon one plus y into x, और यहाँ पे क्या है दोस्तों c। नेक्स्ट स्टेप में आप चाहिए तो y minus x upon one plus y into x which is equal tan inverse, वहाँ पे गया तो क्या हो जाएगा दोस्तों टेन सी। अब और अगर आपको चेंज करना तो आप इसको भी उधर भेज सकते हो। तो इतना सिंपल तरीके से पूरा का पूरा पार्ट मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। देखो एक स्पेशल सम आप अगर मेरे यूट्यूब के स्टूडेंट हो तो आपको भी सॉल्व करा दे रहा हूँ, बट मैंने एप्लीकेशन के ऊपर इस टाइप के दो क्वेश्चंस और सॉल्व करवाए हैं। तो यहाँ पे मैंने बोला कि यहाँ से आप वहाँ पे आपको बहुत सारी चीजें एक्स्ट्रा दिखाई दे रही होगी। अब देखो यहाँ पे जो सम है हमें दिया हुआ है, हमें उसे सॉल्व करना है और बाद में हमें पर्टिकुलर सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है दोस्तों इस वैल्यू के ऊपर। तो इस टाइप का भी एक क्वेश्चन मैं सॉल्व करा दे रहा हूँ, अगर आप सॉल्व कर ले रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, और अगर पॉसिबल है तो आप एप्लीकेशन से जुड़ जाओ, नहीं तो लेट जुड़ोगे तो बहुत सारी चीजें मिस हो जाएगी। वैसे तो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएगा, बट मुझे ऐसा लगता है कि आपको जल्दी जुड़ के अपना पूरा का पूरा बेनिफिट उठा लेना चाहिए। अब देखो दोस्तों यहाँ पे देखो ये सेक्स स्क्वायर एक्स है, ये क्या है दोस्तों टेन वाई है, यहाँ पे क्या है दोस्तों डी एक्स है, यहाँ पे क्या है दोस्तों सेक्स स्क्वायर वाई है, और ये क्या है दोस्तों टेन एक्स है, और दोस्तों ये टी वाई है which is equal to c. अब मैं अगर ध्यान से देखो, देखो sec square x tan y और sec square y tan x है, तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये क्या है दोस्तों सेक्स स्क्वायर एक्स है। हाँ अब देखो यहाँ पे मैं बस एक्स वाला टर्म रख रहा हूँ, डी एक्स है, तो इसमें से एक्स कौन सा है, हाँ पहले मैं क्या करूँ पता है, थोड़ा सा चेंजेस करता हूँ। हाँ सेक्स स्क्वायर एक्स इंटू यहाँ पे क्या है दोस्तों टेन वाई डी एक्स है, ये वाला टर्म वहाँ पे जाएगा तो minus sec square y टेन एक्स और डी वाई। अब मैं अगर देखूँ तो ये क्या हो गया सेक्स स्क्वायर एक्स। यहाँ से अगर मैं देखूँ तो इसमें से एक्स वाला जो टर्म है दोस्तों उसको मैंने यहाँ पे लिया टेन एक्स और डी एक्स यहाँ ही पे, और जस्ट यहाँ पे देखो सेक्स स्क्वायर वाई और वाई वाला टर्म क्या है दोस्तों टेन वाई और यहाँ पे दोस्तों डी वाई। अब आपको पता है कि नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या लूँगा दोस्तों सेक्स स्क्वायर एक्स, यहाँ पे क्या है दोस्तों टेन एक्स है और ये डी एक्स है, जस्ट इंटीग्रेशन, यहाँ पे भी इंटीग्रेशन दोस्तों sec square y tan y और डी वाई और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों प्लस सी। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों ध्यान से, यहाँ पे integration of f dash x और यहाँ पे क्या है दोस्तों एफ ऑफ एक्स और ये दोस्तों डी एक्स है। तो अगर कभी भी, ये भी मैंने आपको सिखाया है कि अगर कोई फंक्शन है, अगर उस फंक्शन का ऊपर डेरिवेटिव है तो आप उन डायरेक्ट वहां पे लिख सकते हो दोस्तों log of f of x plus c, मतलब लॉग ऑफ डेनोमिनेटर आप उन वहां पे डायरेक्ट बाय डायरेक्ट लिख सकते हैं भाई। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट बाय डायरेक्ट लिख सकते हैं दोस्तों। देखो ये वाला जो पार्ट है, देखो टेन एक्स का डेरिवेटिव ऊपर सेक्स स्क्वायर एक्स दिखाई दे रहा है, तो डायरेक्ट हम लिख सकते हैं दोस्तों log of tan x equal to, यहाँ पे अपन क्या लिख सकते हैं दोस्तों, देखो टेन वाई का डेरिवेटिव ऊपर है तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं लॉग ऑफ टेन वाई और प्लस यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों सी। और मैंने हमेशा बोला है कि जब भी अगर लॉग का टर्म है तो यहाँ पे भी आप लॉग का ही सी ले लो, लॉग सी ले लो, या तो चाहिए तो पहले स्टेप में अपन सी लिख देते हैं, ठीक है, या तो लॉग सी लिखो, चलो लॉग सी। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये देखो ये लॉग है, ये टेन एक्स है, ये देखो ये वाला टर्म यहाँ पे आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो लॉग है टेन वाई है और इक्वल टू दोस्तों यहाँ पे लॉग सी। अब यहाँ पे देखो लॉग की एक प्रॉपर्टी है log m plus log n which is equal to log m into n. अगर लॉग कभी भी अगर मल्टीप्लीकेशन प्लस में है देन उस किसमें मल्टीप्लाई में कन्वर्ट हो जाएगा। सेम एज इट इज यहाँ पे देखो दोस्तों लॉग है, ये देखो ये m है और यहाँ पे ये क्या आएगा टेन वाई, देखो मल्टीप्लाई में कन्वर्ट हो गया, देखो दोनों लॉग प्लस में मल्टीप्लाई में कन्वर्ट हो गया और यहाँ पे दोस्तों क्या था log c, log log cancel हो गया, तो यहाँ पे क्या है टेन एक्स और यहाँ पे क्या है दोस्तों टेन वाई और which is equal to c. मैं बोर्ड एग्जाम में बहुत ज़्यादा बिजी चल रहा हूँ। ओमकार सर शायद आप थंबनेल बना रहे हो तो एक और थंबनेल हमारा रेडी कर दो। डिफरेंशियल इक्वेशन में method of variable separable form, ये देखो यहाँ पे चाहिए तो आप थंबनेल ये वाला रेडी कर दो, तुरंत अपने को लेक्चर अपलोड करना है, मेथड ऑफ वेरिएबल्स सेपरेबल। तो दोस्तों देख आप समझ सकते हो कि देखो अभी रात को ही लेक्चर्स बना रहा हूँ, जस्ट जो टाइम मिला है कि हमें हमेशा अपने स्टूडेंट के लिए दिल से काम करना है। मैंने बोला कि अगर जो मेरे यूट्यूब पे भी हैं वो भी मेरे ही स्टूडेंट है, ऐप वालों को तो सभी चीज़ें मिल रही है पर यूट्यूब वालों को भी मिलती रहेगी दोस्तों, उसमें भी कोई कमी नहीं होगी। तो उनके लिए भी मैं लेक्चर्स बना रहा हूँ और ज़ोरदार तरीके से बना रहा हूँ। तो बस आप ऐसे ही पढ़ते रहो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करना है, इंटीग्रल सॉल्यूशन निकालना, पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकालना है दोस्तों समथिंग इस पे। अब पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकालना है तो बहुत सिंपल है। देखो ये अपना मेन सॉल्यूशन है, तो मैं इसको इक्वेशन नंबर वन दे रहा हूँ। और नेक्स्ट पेज पे मैं क्या कर रहा हूँ दोस्तों, आपको लेक्चर्स में नोट्स ये सब सब कुछ मिल जाता है एप्लीकेशन वाले लेक्चर्स पे, इसलिए वहां पे अगर ज्वाइन रहते हो तो बेनिफिट है। अब देखो हमें दोस्तों यहाँ पे x का वैल्यू पाई बाय फोर बोला है, देख लो ना भाई, देखो पाई बाय फोर, y का भी पाई बाय फोर है, तो x दोस्तों पाई बाय फोर है और y का वैल्यू भी क्या है दोस्तों पाई बाय फोर, और which is equal to c, tan pi by four one, sine pi by four one, which is equal to c, one one सा वन, तो c का वैल्यू कितना है दोस्तों वन। तो फाइनली अगर मैं पर्टिकुलर सॉल्यूशन की बात करूं तो क्या आएगा दोस्तों, tan x tan y which is equal to c और value of c is one and therefore this is the required particular solution. उम्मीद कर रहा हूं कि पूरा का पूरा पार्ट आपको बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा। बहुत ही शानदार लेक्चर मैंने बनाया है और आपको बहुत ही पसंद आ रहा होगा मेरा लेक्चर। तो जितना हो सके दोस्तों वीडियो को लाइक करो, लोगों तक शेयर करो और पॉसिबल हो तो आप एप्लीकेशन पे वन टू वन आके मुझसे पढ़ सकते हो। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।